मुझे भी कोविड हो गया था, तो मैं ऑलमोस्ट तेरह दिन आईसीयू में एडमिट था, वेंटिलेटर पे, मुझे रेमडेसिविर चढ़ी। कोविड नाइन्टीन में उसी टाइम मैंने अपने फादर को खो दिया। जॉब छोड़ के आना चैलेंजिंग था, कई बार थोड़ा सा सवाल भी उठे कि क्यों छोड़ा, कैसे छोड़ा। खुद में भी कभी कभी डिप्रेस फील हुआ। दोस्त आज कहाँ हैं, प्रमोशन हो रहा है, फॉरेन ट्रिप्स कर रहे हैं और आप यहाँ पढ़ रहे हो बारह बारह घंटे, दस दस घंटे।
हाँ।
कोई
हेलो दोस्तों नमस्कार, अ, मेरा नाम है विभांशु, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नए वीडियो में। दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग को पता है UPPSC 2022 का रिजल्ट आ चुका है और अभी इसी क्रम में बहुत सारा इंटरव्यूज हम कर रहे हैं टॉपर्स का, आप लोग देख रहे होंगे। अभी हमारे साथ हैं 63 Rank के साथ DSP की पोस्ट पर सर का सिलेक्शन हुआ है Antariksh Kumar सर। तो चलिए आज के इस वीडियो में इनसे जानेंगे, इनकी जर्नी के बारे में जानेंगे, साथ साथ इन्होंने अपनी पूरी तैयारी कैसे की उसके बारे में जानेंगे। बस आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिएगा एंड चैनल पर पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। हेलो सर, हमारे व्यूअर्स जो वीडियो देख रहे हो हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत बधाई sir.
Thank you sir, thank you so much.
Sir पहला क्वेश्चन हमारा यही रहेगा कि आप अपने थोड़ा बचपन के बारे में बताइए कि आप मतलब बचपन में किस तरह की आपकी पढ़ाई रही, पारिवारिक पृष्ठभूमि कैसी रही सर?
सर मैंने बचपन से अच्छा था स्टूडेंट था, एवरेज से अच्छा ही स्टूडेंट था। मैंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा प्रयागराज में अटेंड की। उसके बाद मैं जे प्रयागराज, जवाहर नवोदय विद्यालय प्रयागराज, मैंने नाइन टू ट्वेल्थ वहाँ से अपना ट्वेल्थ पास किया, अच्छे नंबरों के साथ पास किया। एक एग्ज़ाम होता है सुपर थर्टी का, आप लोगों ने सुना होगा, तो उसी से एक एफिलेटेड कोचिंग है सुपर हंड्रेड, वहाँ से मैंने I T J E की कोचिंग की गेल इंडिया के स्पॉन्सरशिप के द्वारा। कोचिंग के बाद मुझे कॉलेज मिला एन आई टी रायपुर, वहाँ से मैंने मेटलर्जिकल इंजीनियरिंग में अपना बीटेक किया। अपनी इंजीनियरिंग के दौरान ही मेरा कैंपस प्लेसमेंट हो गया था भारत एल्यूमिनियम कंपनी बालको में। वहाँ से मैंने ऑलमोस्ट तीन साल जॉब किया as an assistant manager Balco में। फिर मैंने ट्वेंटी ट्वेंटी में अपनी जॉब छोड़ दी और जॉब छोड़ने के बाद मैं प्रिपरेशंस में लग गया और फाइनली अभी सिलेक्शन हो गया मुझे।
सर जैसे कि ये जो जर्नी होती है, चाहे यूपीएससी का ले लें फिर UPPCS का ले लें, तो इसमें मतलब आ, कोई ये नहीं पता होता है कि मतलब तैयारी करेंगे होगा कि नहीं होगा।
जी हाँ।
तो आपने मतलब कहीं पर आ, क्योंकि आप जॉब कर रहे थे तो कहीं ना कहीं आप एक स्टेबल थे, तो आपने इतना बड़ा निर्णय कैसे लिया कि जॉब छोड़ के हम तैयारी करेंगे?
एक्चुअली uh, मेरी जॉब जो थी वो सेमी गवर्नमेंट थी और काफ़ी सुविधाएँ भी थी, मेडिकल से लेके आपको क्वार्टर की फैसिलिटी भी मिली हुई थी और अच्छी खासी पैकेज भी था वहाँ पे। बट मेरा एक टाइम के बाद वहाँ पे सैचुरेशन लेवल आ गया था, मन नहीं लग रहा था। शुरू से इंक्लिनेशन था, जाहिर सी बात है सिविल सर्विसेज की तरफ, तो मैं एक स्केप ढूंढ रहा था। जॉब के साथ साथ तैयारी भी नहीं हो पा रही थी। तो फिर मैं अपने घर वालों से भी डिस्कस किया, अपने जो पीयर्स उनसे भी डिस्कस किया कि यार मैं जॉब छोड़ के तैयारी करता हूँ। तो सबने मना किया कि यार आप जॉब मत छोड़ो क्योंकि काफ़ी अच्छी जॉब है और करते रहो, नहीं तो फिर इसी में रहना। तो फिर क्या हुआ कि एक दिन मैं ऐसे ही अचानक से बैठा था, मैं एक रेजिग्नेशन लेटर लिखा और अपने मैनेजर को जाके दे दिया। मैंने अपने घर वालों को भी नहीं बताया और किसी से कुछ नहीं कहा। रेजिग्नेशन लेटर दे के चलाया। मेरे मैनेजर भी शॉक्ड क्योंकि मेरा परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा था वहाँ पे। तो उन्होंने बोला कि आप रेजिग्नेशन वापस ले लो और फिर से एक बार सोचो रुकना है। तो उन्होंने इंस्टेंटली साइन भी नहीं किया। तो दो महीने का नोटिस पीरियड होता है, रिलीविंग से दो दिन पहले मेरे को रेजिग्नेशन लेटर पे साइन हुआ।
और देने के बाद जब मैंने घर वालों को बताया तो घर वालों का भी रिएक्शन था कि यार क्यों छोड़ दिया, क्या हो गया, कोई दिक्कत। तो फिर बट घर वालों ने ट्रस्ट भी किया कि यहाँ तक पहुँच गए तो आगे भी पहुँच ही जाएगा। तो फिर मैंने इसलिए वहाँ से मैंने छोड़ दिया और अच्छे से लग के तैयारी की और आज सिलेक्शन हो गया।
तो सर जब आप तैयारी कर रहे थे तो कभी आपको बीच में ऐसा नहीं लगा कि हम कहीं ना कहीं जॉब कर रहे थे, अच्छा था वहाँ पे, यहाँ के पता नहीं कहाँ फंस गए, ऐसा कुछ?
एक्चुअली किसी भी एस्पिरेंट के फेस में, लाइफ में ये फेसेस आते हैं कि अप्स एंड डाउन्स होते हैं। कई बार मेरे साथ भी हुआ कि लो फील हुआ कि यार देखो दोस्त आज कहाँ हैं, प्रमोशन हो रहा है, फॉरेन ट्रिप्स कर रहे हैं और आप यहाँ पढ़ रहे हो बारह बारह घंटे, दस दस घंटे, कोई ट्रिप नहीं कर पा रहे हो, कहीं घूम नहीं पा रहे हो।
हाँ।
तो कई बार होता है। सबसे बड़ी चीज़ जॉब करने के बाद ये दिक्कत आती है जब पैसे नहीं आते, तो फिर वहाँ पे भी थोड़ा सा डिमोटिवेशन आता है। बट क्या है, सक्सेस तभी मदद देती है जब थोड़ा सा स्ट्रगल रहता है और ये सब चीज़ें आपको मोटिवेट करती हैं अच्छे से प्रिपेयर करने के लिए।
तो PCS की जर्नी आपने मतलब कब शुरुआत की इसकी और किस तरीके से शुरुआती दौर रहा तैयारी का?
और 2021 से मैंने स्टार्ट किया प्रॉपरली तरीके से पढ़ना और 2021 का PCS का मैंने प्री क्वालिफाई हुआ, मेंस दिया और मेंस क्लियर नहीं हो पाया था। फिर 2022 वाला तो काफ़ी क्लियर हो गया। मैंने प्रिपरेशन ऐसे स्टार्ट की कि मैंने स्टैंडर्ड बुक्स पहले ख़त्म की, हर सब्जेक्ट की स्टैंडर्ड बुक, जैसे कि हिस्ट्री की आपकी बिपिन चंद्रा स्पेक्ट्रम हो गई और पॉलिटी की लक्ष्मीकांत हो गई, इकोनॉमिक्स के मृणाल सर के मैंने नोट से किए और अपना इन्वायरमेंट इकोलॉजी और साइंस टेक्नोलॉजी के रवि पी अग्रहरी सर हैं, उनकी बुक्स आती है बहुत अच्छी, वहाँ से की। करंट अफेयर मैंने स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज के वीडियोस जो फ्री में आते हैं यूट्यूब से, उसको देख के नोट्स बनाया। बीच में मेंस के लिए मैंने कुछ कुछ कोचिंग्स के कोर्सेज ज्वाइन किए थे, जैसे कि मैं UPSC का भी मेंस मैंने 2022 का IFS का भी दिया था, क्लियर तो नहीं हुआ बट उसने मुझे काफ़ी हेल्प की कि UPPCS का मेंस क्लियर करने में। वहाँ पे मैंने टारगेट UPSC एक बैच है सुदर्शन लोढ़ा सर का, उनको ज्वाइन किया। मेरा ऑप्शनल सोशोलॉजी था तो उसके लिए मैंने एक Teligram पे एक है चैनल सोशियो मेंटर करके, तो सोशियो मेंटर टीम का ज्वाइन किया, उन्होंने काफ़ी हेल्प की। एक ब्रेन स्टॉर्मिंग सोशोलॉजी है, उसने भी काफ़ी हेल्प की। तो ये सब मेरी प्रिपरेशंस में रही और कंसिस्टेंसी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, तो मेरा एवरेज आठ से दस घंटा पढ़ाई पर डे की वो मैंने करता रहा।
और मीडियम क्या सर रहा आपका तैयारी?
सर मेरा मीडियम इंग्लिश ही था, तो मेरा सब कुछ इंग्लिश में ही था।
सर बहुत सारे छात्र होते हैं होते हैं जो नॉर्मल बीए करते हैं या फिर बीएससी वगैरह करते हैं, तो वो लोग सोचते हैं जैसे बीए वाले ज़्यादा सोचते हैं कि जो बीटेक वाले होते हैं उन लोग का सिलेक्शन भी ज़्यादा होता है, तो मतलब आपका बीटेक था और कहीं ना कहीं उसकी पढ़ाई अलग होती है और जब आप यहाँ सिविल सर्विसेज की तैयारी करते हैं तो इसकी पढ़ाई अलग होती है, तो कितना चैलेंजिंग आपके लिए रहा तैयारी करना?
जी हाँ जी। देखिए मेरे हिसाब से बीटेक या बीए वो बहुत ज़्यादा मैटर नहीं करता है। ज़रूरी है आपका डेडिकेशन लेवल क्या है, आपका माइंड ब्रॉडनिंग कितनी है। अब जैसे हमारी एक Topper भी रहे हैं, कई सारी रह चुकी हैं जो नॉन इंजीनियरिंग बैकग्राउंड की हैं, तो ये एक ज़ाहिर सी बात है इंजीनियरिंग वाले थोड़ा सा बेनिफिटेड रहते हैं, बट अगर आप अच्छे तरीके से डेडिकेटेड होकर तैयारी करते हैं तो आपको सफलता ज़रूर मिलती है। थोड़ा सा प्रिपरेशन मुझे है क्योंकि मेरे इंजीनियरिंग के सब्जेक्ट नहीं थे, मैंने ऑप्शनल ह्यूमैनिटीज़ का चूज़ किया, सोशोलॉजी, तो थोड़ी सी दिक्कत आई, पर उसको कंटिन्यूसली रिवीजन करके पढ़ के, कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही तो अपने जो कोई टीचर्स या फिर पीयर सीनियर से पूछ के, इस तरीके से मैंने तैयारी की।
तो सर जो आपकी पूरी जर्नी रही तो इसमें काफ़ी सारे उतार चढ़ाव आए, तो मतलब इनमें क्या क्या कठिनाइयों का सामना करना पड़ा और किन किन लोग का इन कठिनाइयों में बहुत ज़्यादा सहयोग रहा आपकी पूरी तैयारी में?
देखिए, सबसे बड़ी बात कि कठिनाइयाँ आती हैं जाती हैं, मेरे साथ भी आई। कट शॉर्ट मैं करूँगा, मैं जब से स्टार्ट किया अपनी प्रिपरेशन तब से जॉब छोड़ के आना चैलेंजिंग था। कई बार थोड़ा सा सवाल भी उठे कि क्यों छोड़ा, कैसे छोड़ा, खुद में भी कभी कभी डिप्रेस फील हुआ। फिर कोविड नाइन्टीन में सबसे ज़्यादा दिक्कत थी। कोविड नाइन्टीन में मुझे भी कोविड हो गया था, तो मैं ऑलमोस्ट तेरह दिन आईसीयू में एडमिट था, वेंटिलेटर पे, मुझे रेमडेसिविर चढ़ी, काफ़ी वहाँ पे इश्यूज़ आए, हेल्थ वीकनेस हुआ, मेरे तीन से चार महीने ख़राब गए रिकवर करने में। कोविड नाइन्टीन में उसी टाइम मैंने अपने फादर को खो दिया, तो ये सब चीज़ें रहीं। बट आफ्टर ऑल हर चीज़ से मैंने ये सीखा कि आपको पीछे मुड़ के देखना नहीं होता, जो आपके आगे है आप उसको देखना चाहिए। तो मैं फिर आगे देखा और मेरी पूरी फैमिली ने सपोर्ट किया, मेरे दोस्त ने सपोर्ट किया, और सबसे मैं थैंकफुल अपनी फैमिली का, अपनी मदर का सबसे ज़्यादा, अपने चाचा बुआ का, मौसी लोग का और अपने फ्रेंड्स का कि इन्होंने हमेशा कांस्टेंट अपना सपोर्ट बनाए रखा और हर समय मेरा साथ दिया।
सर जैसे कि जो पहला कदम होता है प्रीलिम्स का, तो प्रीलिम्स के लिए आपने क्या खास स्ट्रेटजी बनाई थी अपने तैयारी के दौरान?
प्रीलिम्स के लिए मेरी स्ट्रैटेजी ये थी कि एक बार आप सारा कोर्स कंप्रहेंसिवली कवर करिए। जब सारी स्टैंडर्ड बुक्स आपने पढ़ ली तो उसका रिवीजन बहुत ज़रूरी होता है। तो रिवीजन के साथ साथ मैंने शॉर्ट नोट्स बनाए, उसके अलावा करंट अफेयर के वीडियोस जो मैंने देख के नोट्स बनाए उसको मल्टीपल रिवीजन, कम से कम तीन चार बार आप पर मंथ का करंट अफेयर रिवाइज करना बहुत ही ज़रूरी है। इसके साथ साथ एक चीज़ आप कर सकते हैं, लास्ट ट्वेंटी ईयर्स के जो भी UPPCS के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं उसको लगाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ऑलमोस्ट टेन टेन परसेंट क्वेश्चन रिपीट होते हैं आपके। तो अगर आप उसको करते हैं तो वो आपको नई चीज़ें पता चलती हैं। मैं एक चीज़ और करता था, मैं जो भी टेस्ट सीरीज़ लगाता था उसमें जो क्वेश्चन मेरे गलत होते थे तो उसका एनालिसिस मैं ज़रूर करता था, क्योंकि आप क्वेश्चन एनालिसिस जब तक आप नहीं करेंगे तब तक आपको आ, सही तरीके से चीज़ें पता नहीं चलेंगी आपके क्वेश्चन गलत कहाँ हो रहे हैं। मैंने इस तरीके से तैयारी की।
और यहाँ जैसे प्रीलिम्स के बाद मेंस का जो फेज होता है, यहाँ पर अलग थोड़ा स्ट्रेटजी होनी चाहिए क्योंकि यहाँ पर आपको लिखना पड़ता है सारा कुछ, तो उसके लिए आपने क्या मतलब स्ट्रेटजी फॉलो की सर?
जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ। मेंस के लिए तो जैसे मेरा प्रीलिम्स ख़त्म हो गया और मेंस के लिए टाइम भी कम था, ऑलमोस्ट तीन महीना था, तो मैंने एक टारगेट यूपीएससी का बैच ज्वाइन किया था सुदर्शन लोढ़ा सर का, क्योंकि मैं यूपीएससी का भी मेंस दे रहा था, तो वहाँ से मुझे काफ़ी हेल्प की। UPPCS के लिए घटना चक्र की बुक आप ले सकते हैं जो मेंस स्पेसिफिक आती है, उसमें G S one two three four तो अच्छा है ही, और मैंने शून्य I S है उसकी जी एस की बुक्स फॉलो की वन टू थ्री फोर की, स्पेशली जी एस फोर एथिक्स के लेकर जिसको लोगों को बहुत दिक्कत रहती है कैसे करना है, उसके लिए मैं बोलना चाहूँगा मेरे हिसाब से घटना चक्र की एथिक्स की बुक काफ़ी सफिशिएंट है, बहुत ज़्यादा आपको किताब पढ़ने की ज़रूरत नहीं है UPPCS के लिए। जी हाँ, अगर अब यूपीएससी के लिए थोड़ा सा आपको और देखना पड़ेगा।
एथिक्स की आप जी एस फोर करिए और साथ साथ रियल लाइफ एग्जांपल देने की कोशिश करिए। और हो सके तो न्यूज़पेपर अच्छा इंडियन एक्सप्रेस द या फिर द हिंदू इंग्लिश मीडियम वाले प्रेफर कर सकते हैं।
सर बहुत सारे छात्र हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उन लोग का कुछ क्वेश्चन था कि जब मान लीजिए यूपी PCS और यूपीएससी के साथ में तैयारी करते हैं, क्योंकि आप भी साथ में तैयारी कर रहे थे, तो आप तो PCS में ऑप्शनल हट चुका है और यूपीएससी में अभी भी ऑप्शनल है, तो अभी के टाइम पे ये दोनों साथ में कोई तैयारी करना चाहता है तो कितना मतलब चैलेंज उसके लिए रहेगा या फिर किस तरीके से अपनी जर्नी को आगे बढ़ाए साथ साथ?
जी हाँ जी हाँ। जी हाँ। देखिए, मैं इस क्वेश्चन को ऐसे डिफाइन करूँगा अपनी नज़रों में कि जब आप यूपीएससी की तैयारी करते हैं या यूपी PCS, तो आप हर चीज़ कवर सकते हैं। यूपीएससी आपसे कुछ भी पूछ सकता है, सुई से लेकर एरोप्लेन तक की चीज़ें पूछ सकता है, तो आपका नॉलेज बेस ब्रॉड होना चाहिए। तो अगर जब एक बार आप स्टैंडर्ड बुक ख़त्म कर रहे हैं, फिनिश कर रहे हैं पढ़ के, तो अगर आप स्टैंडर्ड बुक्स पढ़ रहे हैं तो यूपी PCS के लिए भी वो बुक्स खत्म हो रही है, वो बिल्कुल फ़ायदा देगी। मेन मेरे हिसाब से डिफरेंस कहाँ आता है, वो आता है करंट अफेयर्स का लेवल। जो करंट अफेयर्स यूपीएससी में पूछे जाते हैं और जो करंट अफेयर्स यूपी PCS में पूछे जाते हैं, उसमें काफ़ी डिफरेंस रहता है। तो मैंने अलग से यूपी PCS के लिए सिर्फ करंट अफेयर्स पढ़ा था अलग से, बाकी मेरी प्रिपरेशन पूरी यूपीएससी वाली ही थी, जो बुक रिसोर्सेज फॉलो किए। मेंस में हाँ, मैंने यूपी PCS के लिए घटना चक्र की बुक ली थी, वो फॉलो किया, तो ये रहा।
और PCS के लिए आपका इस बार कौन सा अटेम्प्ट था सर?
ये मेरा दूसरा अटैम्प्ट था और मेरा पहला interview था।
पहला interview. सर जैसे कि बहुत सारे छात्र तैयारी करते हैं तो आप उनको कुछ सजेशन देना चाहेंगे जब, क्योंकि लास्ट फेज interview होता है, सौ नंबर का होता है, काफ़ी मतलब हेल्पफुल रहता है, नंबर ये ज़्यादा मिलता है, तो तो आप कुछ सजेशन देना चाहेंगे तैयारी के दौरान वो किन किन चीज़ों का ध्यान रखें ताकि interview में जाके गलतियाँ ना हो?
जी हाँ, जी हाँ। जी हाँ। जी हाँ। देखिए, मेरे हिसाब से सबसे बड़ी चीज़ का ध्यान रखना है वो आपकी कंसिस्टेंसी। पढ़ाई में आपकी कंसिस्टेंसी कितनी मेंटेन है और आपका मोटिवेशन लेवल। कई बार होता है कि हम लोग कुछ दिन लगातार पढ़ते हैं, फिर कुछ दिन लगातार पढ़ने में मन नहीं लगता है। तो मेरे हिसाब से ऑन एन एवरेज एक सीरियस एस्पिरेंट को आठ से नौ घंटा एवरेज दिन में स्टडी करनी चाहिए। रिविजन बहुत ज़रूरी है। और इसके अलावा मैं एक पर्सनल तौर पे ये सजेशन देना चाहूँगा, पर डे आप अपना एक से डेढ़ घंटा मी टाइम निकालिए। उस टाइम आपको जो भी पसंद है, आपकी जो भी हॉबीज़ है, जैसे कि मेरी हॉबी थी पतंग उड़ाना, तो मुझे पतंग उड़ाना बहुत पसंद था, तो पतंग उड़ाना या जिम जाना, तो मैं ये दो चीज़ फॉलो करता था रिफ़्रेश होने के लिए। तो आपको जो भी फॉलो अच्छा लगता है वो एक डेढ़ घंटा ज़रूर करिए। ऑन एन एवरेज आठ से नौ घंटा पढ़ाई करिए और आपके आसपास चीज़ें कैसे हो रही हैं, क्या हो रही हैं, उसका सब चीज़ का खुला ध्यान रखिए। रैशनल व्यू रखिए अपना और पर्सनैलिटी अपने आप डेवलप हो जाती है। पर्सनैलिटी किसी एक दिन एक महीने में डेवलप नहीं होती। आपकी अपब्रिंगिंग से लेकर अब तक आपका एजुकेशन लेवल क्या रहा है, आप कैसे पढ़ाई करते हैं, इस तरीके से आपकी पर्सनैलिटी डेवलप होती है।
सर जैसे कि आज के टाइम पे क्या है, सोशल मीडिया बहुत लोग अपना अलग अलग तरीके से यूज करते हैं, तो आप इसको किस प्रकार से देखते हैं, किस तरीके से यूज करना चाहिए और आप किस तरीके से इसको लेते हैं?
देखिए, सब चीज़ के प्रॉस एंड कॉन्स होते हैं, सब हर कॉइन के दो साइड की तरह सोशल मीडिया के भी दो हैं।
तो जो सीरियस एस्पिरेंट है वो अच्छे तरीके से यूटिलाइज़ करेंगे। अगर आप यूट्यूब या कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म देखें या ट्विटर ही देखें तो वहाँ पे आपको अच्छे कंटेंट बहुत सारी अवेलेबिलिटी मिलेगी। कई सारे टॉपर्स, एजुकेटर्स वीडियो पोस्ट करते हैं, अपने इन्फॉर्मेशन डालते हैं, आप उनको देख सकते हैं और दिमाग भटकाने वाली चीज़ें भी काफ़ी रहती हैं। तो एक सीरियस एस्पिरेंट ये होता है जो सब चीज़ों से हटकर अपने फोकस पे, अपने जो मेन एम है उस पर फोकस रखता है। और सोशल मीडिया में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं देना चाहिए मेरे हिसाब से। आप वीडियो लेक्चर्स देख रहे हैं, वो देख रहे हैं, ठीक है, और एक आध घंटा दिन में चल जाता है, बट उससे ज़्यादा मेरे हिसाब से फिर वो चीज़ें आपके लिए नेगेटिव में जाती हैं।
Okay, thank you so much sir बात करने के लिए। आपने हमारे व्यूअर्स को बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you so much sir आपका भी।
तो दोस्तों आप लोग को आज का video कैसा लगा आप लोग एक बार कमेंट करके जरूर बताना, एंड यदि आप लोग को कोई सजेशन या सुझाव होता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं अपनी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।